आज लाई हूँ एक साधारण सा टॉपिक जो हमारे स्वास्थ्य के साथ जुड़ा हुआ है। और बच्चा लोग कैसे हो? आजकल आपने नोटिस किया होगा सभी को गुस्सा बहुत आने लगा है। गुस्सा, थायराइड बढ़ गया है, बहुत सारे लोगों को हाइपरटेंशन होने लगा है, ब्लड प्रेशर बढ़ने लगा है, हार्ट की प्रॉब्लम बढ़ने लगी है, बहुत सारे लोगों को मोटापा बढ़ने लगा है। इन सारी प्रॉब्लम्स की जड़ क्या है? नमक। अब नमक को कैसे छोड़ सकते हैं? नमक तो सुबह से रात तक हमें चाहिए होता है, जो भी बनाएंगे नमक तो लगेगा ही। तो नमक कौन सा यूज़ करना चाहिए, कौन सा नहीं, चलिए उसके बारे में देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बताती हूँ फिर नमक हमें कौन सा खाना चाहिए। पहला नमक है समुद्री नमक, जो कि बहुत सारे केमिकल्स से होकर गुजरता है, जिसमें सोडियम बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो वो नमक हम बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं। दूसरा नमक जो होता है सेंधा नमक, जो हमारी नानी दादी पुराने ज़माने में सेंधा नमक ही यूज़ करते थे। कोई भी इस टाइप का नमक, सफ़ेद नमक नहीं खाता था। सेंधा नमक हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तीसरा नमक होता है जो फ्रूट और सैलेड पर डालकर खाते हैं, वो है काला नमक। ये रॉक फॉर्म में भी मिलता है, पाउडर फॉर्म में भी मिलता है। तो चलिए आज इसके बारे में जानते हैं हमें कौन सा नमक ज़्यादा खाना चाहिए। हम एक साधारण सा नमक खाते हैं जो कि समुद्री नमक के नाम से आता है, जिसे कई कंपनियां बनाती हैं। इस नमक को कई केमिकल से गुजरना पड़ता है, जिसकी वजह से उसकी शुद्धता उतनी नहीं रहती। आप अपनी मम्मी से, दादी से, नानी से, किसी से भी पूछेंगे ना तो व्रत में कौन सा नमक खाया जाता है? सेंधा नमक। क्यों नमक खाया जाता है सेंधा नमक व्रत में? आखिर क्या कारण है? क्योंकि वो पूरी तरीके से शुद्ध है। शुद्ध क्यों है? क्योंकि इसे केमिकल्स के साथ नहीं गुजरना पड़ता। ये साधारण पहाड़ी नमक है। साधारण नमक की तुलना में सोडियम की मात्रा जिसमें बहुत कम होता है, आयोडीन मुक्त होता है, पोटेशियम मैग्नीशियम की मात्रा बहुत अधिक होती है। ये दिल के मरीजों के लिए सबसे बेस्ट नमक है। तो जब भी आप नमक घर में यूज कर रहे हो, कोशिश कीजिए सेंधा नमक ही खाएं, क्योंकि बाहर की चीजों से तो हम परहेज नहीं कर सकते, वहां तो हम सादा नमक खा ही रहे हैं, क्यों ना घर में ये सेंधा नमक शुरू कर दें। अब आप ये कहेंगे कि नॉर्मल नमक से सेंधा नमक चार गुना महंगा है, लेकिन आपकी सेहत से ज़्यादा महंगा तो नहीं है ना। तो हमें ये प्रिकॉशन जरूर लेना चाहिए हर किचन में। ये सेंधा नमक वैसा ही है जैसे गुड़ और चीनी में हम फ़र्क समझ गए हैं। जब भी हमें कोई डॉक्टर से एडवाइस लेनी होती है अपनी प्रॉब्लम को देखकर, तो डॉक्टर का यही कहना होता है कि नमक की क्वांटिटी बहुत कम कर दीजिए। पर क्यों ना हम ऐसा करें कि नमक को बदल ही दें या फिर आधा आधा कर लें। आधा नमक नॉर्मल, आधा सेंधा नमक मिलाकर भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रूट्स और सैलेड में काला नमक ही यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात होगी कि किसी भी बहाने हमारा नमक तो कम हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर नमक को अगर आप इस तरीके से बदल देते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम से तो फ्री हो जाते हैं। गुस्सा कम हो जाएगा, थायराइड में प्रॉब्लम नहीं आएगी, हाइपरटेंशन कम हो जाएगा, सब बीपी वगैरह सब कंट्रोल में रहेगा। ये मेरा चैलेंज है, करके देखिए, बहुत पसंद आएगी ये बात। और हाँ बच्चों, अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे हर घर में ये पता चल सके कि सेंधा नमक बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, जो हमारी नानी दादी यूज़ करती थी।